जैसा कि पिछले वीडियो में हम डिस्कस कर रहे थे कि आखिर आरबीआई अनलिमिटेड पैसा क्यों नहीं छाप सकता है या फिर उसे एक निर्दिष्ट परिमाण पैसा क्यों छापना होता है। अगर उस वीडियो को आपने अब तक नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। और आज हम जानेंगे पैसा छापने का प्रोसेस क्या है, वो कहाँ कहाँ छपता है। आप देख रहे हैं newsfactsetcinhindi। हम आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के ऊपर वीडियो बनाते रहते हैं, तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिएगा नए वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए। सबसे पहले इंडिया में नोट छपने की हिस्ट्री के बारे में थोड़ा जानते हैं। इंडिया में कागज़ के नोट प्रचलित हुआ था अठारह सौ बासठ में ब्रिटिश सरकार के द्वारा, और उस वक्त पैसा इंग्लैंड से ही छप के भारत आते थे, मतलब यूके में ही एक कंपनी में इंडिया के नोट छपते थे। और ऐसे ही 1920 तक यूके में ही नोट छपते रहे भारत के लिए। फिर 1926 में ब्रिटिशों ने महाराष्ट्र के नासिक में नोट छपने के लिए प्रिंटिंग प्रेस बिठाया, लेकिन फिर भी बहुत परिमाण नोट ब्रिटेन से ही छप के भारत आते थे। और फिर साथ ही साथ नासिक में भी नोट छपते थे। और फिर 1947 में आज़ादी के बाद नासिक में ही नोट छपते रहे। 1975 तक एक ही प्रिंटिंग प्रेस था इंडिया में, और फिर 1975 में मध्य प्रदेश की देवास में दूसरी प्रिंटिंग प्रेस बैठाया गया, और फिर 1999 में मैसूर में और साल 2000 में वेस्ट बंगाल के सालबनी में चौथा प्रिंटिंग प्रेस बिठाया गया। और आज भी इन्हीं चारों प्रिंटिंग प्रेस में कागज़ के नोट छपते हैं इंडिया के। और दूसरी तरफ जो कॉइन्स है वो भारत सरकार के टकसाल में छपते हैं। भारत में टोटल 4 टकसाल है, मुंबई, हैदराबाद, कोलकाता और नोएडा में। भारत में हर साल करीब 50 लाख नोट खराब हो जाते हैं, जिसका टोटल वेट करीब 4500 टन। और अगर नोट छापने की बात किया जाए तो आरबीआई के मुताबिक भारत में हर साल 2000 करोड़ अमाउंट का नोट छपते हैं। अब जानते हैं आखिर इन नोटों को छपने के लिए कागज़ और कलर कहाँ से आता है, क्योंकि नोट छपने के लिए टोटल जितना खर्चा आता है उनमें से 40% खर्चा सिर्फ कागज़ और कलर खरीदने में ही जाता है। नोट छपने के लिए जितना कागज़ लगता है उनमें से ज़्यादातर कागज़ विदेश से ही इंपोर्ट किया जाता है। ज़्यादातर America, Japan, France, Sweden, Germany जैसे कंट्रियों से लाया जाता है। और अगर इंडिया की बात किया जाए तो इंडिया के होशंगाबाद में कुछ कागज़ प्रोड्यूस होते हैं जो नोट और स्टैम्प छापने के लिए यूज़ किया जाता है। और अगर कलर या फिर स्याही का बात किया जाए तो वो स्विट्ज़रलैंड के एक कंपनी से लाया जाता है। और स्विट्ज़रलैंड सिर्फ इंडिया को ही नहीं और भी बहुत से कंट्रियों को स्याही सप्लाई करता है। जो मैसूर प्रिंटिंग प्रेस है उसमें सिर्फ 2000 के नोट छपते हैं, और जो मध्य प्रदेश के देवास में है उनमें 10, 50, 500 के नोट छपते हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार देवास में हर साल 265 करोड़ रुपए का नोट छपते हैं।
नोट छापने के लिए जो कागज़ होता है उन्हें अलग-अलग मशीनों में ले जाया जाता है। किसी में प्रिंटिंग होता है तो किसी में नोट का नंबर बिठाया जाता है, किसी में चमकीले रेशे लगाया जाता है तो किसी में कागज़ को बड़े-बड़े सीट में काटा जाता है। एक सीट में करीब 32 से लेकर 48 तक नोट छापा जा सकता है। नोट छपने के बाद हर नोट को अलग से चेक किया जाता है। उनमें से जिन नोटों में कोई डिफेक्ट मिलता है उन्हें आरबीआई के हेड ऑफिस में भेज दिया जाता है, जहां पर उसे चेक करके दोबारा छापने का ऑर्डर दिया जाता है। और नई नोट छापने के बाद आरबीआई उसे अपने रीजनल ऑफिस के द्वारा बाकी बैंकों में भेज देते हैं। आरबीआई के टोटल 19 रीजनल ऑफिस है इंडिया में। अब जानते हैं एक एक नोट को छापने के लिए कितना कॉस्ट पड़ता है। आरटीआई के द्वारा जाना गया है कि 10 और 50 रुपए के नोट को छापने के लिए खर्च आता है 1.01 रुपये और ऐसे ही 100 रुपए के नोट के लिए 1.51 रुपये और 500 रुपए के लिए 2.57 रुपये खर्च आता है। लेकिन सबसे ज़्यादा खर्च आता है 2000 रुपए के नोट छापने के लिए, करीब 4.18 रुपये खर्च आता है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ इस वीडियो में और पिछले वीडियो में नोट छपने के बारे में बहुत सी चीज़ें हमें जानने को मिला है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you for watching, good bye.